नमस्कार, मांचे रुशंग पईशा ना आउदा सम्मा मात्रे हूँ, एदी हाथ मा पईशा आये वने, त्यों पईशा के मा लगानी गरने। शेर कीनेरे राखने, की गोल्ड कीनेरे राखने, की एफडी मा राखने। त्यस्तों खाल को कन फ्योजन लगातार आउना थाल दो रहाचा। यदी तपाइं जानने मांचे यो वने, तपाइं ले शाय दियो समस्या ना वला। तपाइं ले यो कुराहरो को राम्रशंगा ग्यान छाय ना बने, तपाइं ले पक्के पनी एक परकार को छटपटी उन्चा वलाने। तेसेले एस वीडियो मां मां शेर वाजार मां लगानी गरने की एफडी मां लगानी गरने। तपाइं को लागी कुल उप्युक्ता हुना सक्षा यो प्रस्णा को जवाब दीना गई राखे गोछु। किरपिया वीडियो पूरे हेरनो वला। येस वीडियो मां मेले जम्मा सात ओटा पॉइंट्स को बारे मां पुरागरना वे राखे गोछु। अनि साते ओटा पॉइंट्स को बारे मां तपाइंट्स संग विचार गरनू भोवानी। पैलों पॉइंट्स को विचार गरनू परयो भपनी। शेर बाजार मां रिस्क बढ़ीने हुँँछा, किने की शेर बाजार निके नी बोलाटाइल हुँँछा, बोलाटाइल भखो कारल ले आज पांच शेर वियामा किने को शेर भोलीनी सारे चार्शे मां आई दीन शक्छा, तर तपाइले पईशा FD मां राखन भाहा छा बने, तपाइले जती पर्सेंट उले ब्याज दिन शो भने को शेर बैंक ले, तेती पर्सेंट तपाइले ब्याज आउँछा नहीं, तेसले रिस्क कोहिं साबले देहर नुँछा बने, शेर बाजार बन्दा FD चाहीं कम रिस्की छा, दुसरो कुरा, रिटर्ण्स कोहिं साबले संभाबना देहरे छा, एदि फिक्स डिपोजित में तपाइले पईशा राखने बहाँ छा बने, तपाइले जती रूपिया ब्याज आउने गरी राखने बहाँ छा, तेसको म्याचुरीटी पेरियाट समा तपाइले पाउने तेती नहीं, तेसले FD में कम रिटर्ण्स बन ऐक बर्सले बन्दा पईले पईशा निकालना मिल देना, यदि निकालने परे ऊने, तपाइले के पेनाल्टी तीरे रह वल्ला निकालना पाउने हून्छ, तपा एजय चाहनू होने आज़ी पनी शेर बेचना यो ंज़ता बहाँ हँन्छ, तेसले ले, लिक्युडिटी को इन्फेश्टमेन ओराइजन मतynı में आन्ट में विचारेक्ट श्राइख बढ़ी गुना प्रतिफल दिना सक्छा। किना पांच बर्षा युटा लामो समय हो। लामो समय मा शेर बाजार ले एक न एक फड़कोदा मारेके उन्छा। एस्तो अबस्था मा तपाइले FD मा राखनो बंदा बढ़ी पईशा तेता तिरा तैम बनना सक्छा। नम्बर पांच डाइभर्षी फिकेशन वनेको तपाइगों पईशा कती ओटा सेक्टरमा लगानी भगोच्छा। एदि तपाइए FD मा पईशा राखनो बंदा अब्यसली एउटे सेक्टरमा तपाइगों पईशा लगानी भगोच्छा। र यदि तपाइं शेर बजार मा तेई पहिशाले लगानी गरना भाकुछा बने तपाइंको पहिशा बिविन सेक्टर सरुमा लगानी गरना सकना होंचा नेपाल मा करी-करी 12-13 सेक्टर हरुचान ती सबेश सेक्टर मा मीलार तपाइंल आपनो पहिशाले डाभर्शी फाई गरेरा लगाउन शकना होंचा तेस कारण के बनना सक्यों बने यदि तपाइं पहिशा FD मा राखना होंचा बने तपाइंको डाभर्शी फिकेशन भायेको होंदैना तर शेर बाजार में पहिशा लगानी गरना होंचा बने तपाइंको पहिशा डाभर्शी फिकेशन भायेको माने छा नम्मर छा, इन्फलेशन प्रोटेक्शन तपाइं ले यो कुराले बने विचार गरनों परने होंचा कि महंगाई एकदमे जोर तोर ले बढ़ी राखेको होंचा यदि तपाइं FD मा पहिशा राखना होंचा बने मानी लिए FD मा तपाइंको 10% ब्याज आए राखेको छा रा मंगाई पनी 10% ले बढ़ी राखेको छा बने तपाइंको पहिशा चाहिए क्यों बढ़े होता कुने-कुने अवस्था मा बैंक ले तपाइं लाए योटा फिक्स्ट ब्याज दिये पनी तपाइंको पहिशा खासे बढ़े को होदाईना मंगाई को कारण ने गरदा खेरी त्यों पहिशा ये तव मैं शेर बजार मन लगाईनी गरण उँचा बने शेर बजार बने को योटा कंपणी हरु को योटा साज़ा बजार हो कंपणी हरु ले बिजनस गरच रो बिजनस ले जहीले पने इनफिलेशन लाइन माथिन जीतेको उँचा तेश कारण ले गरता खेरी, के बनना सक्यों बन्दा खेरी, तपाइले FD में पैशा राखनु उन्छा बने, inflation protection न हुना सक्षा कतिवे बेला मा, तर शेर बजार मा लगायनी भव बने, तेहां बाटा inflation protection चाए हुना सक्था छा, रशातो पॉइंट चा, ट्याक्स को कुरा आऊंचा जती हे रत तपाईंको पहिशाले FD बाट ब्याज कमाऊंचा तपाईंको पहिशाले FD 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 ब्याज कमाऊंचा पांच परसेंट अर्थाथ 5,000 रुबिया सरकार ले ली आलचन रथा पाइले 95,000 मातरे देन छा तर शेर मा यदि लगानी गरना भाव चा बने तबाइले लामु समय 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 सेर ले ब्याचन भय न बने तबाइले कुणिपनी परकार को ट्याक्स तीर न पर देना अर्थ तमाइले लामु समय लिए इन्वेश्ट गरना होन छा बने तबासमध तमाइले को ट्याक्स को पैसा न तिरी कंव खिसाबले तमाइले को सेर में बसी राखना सक्छा साथ यर्यले कन्कुलूजन को रूपमा भननु पर बने तपाईले आपनों पईशाले शेरवाजार मलागा आनी गरने कि FD को रूप मा बहिंग मा डिपोजिट गरेरा राखने यो कुराईदी गर्दे हुनुन छा बने इस साथे उटा पोइंट शरले विचार गरनूस अनि तेसपचे तपाईले डिसीजन लिनु भबने सायद तप अश्कार धन्यवाद